नमस्कार दोस्तों, मैं रश्मि Puja Path Rashmi Ke Sath channel में आप सबका फिर से स्वागत है। तो आज मैं आप सबको बताने वाली हूँ कि जो आपने तिलवा चौथ, संकटा चौथ की पूजा की है, जो सामग्री है उसका आपको क्या करना है। तो सबसे पहले जो आपने तस्वीर या फ़ोटो रखी है उसको आपको उठाकर अपनी पूजा की जगह पर रख देना है। उसके बाद आपने जो कलश स्थापित किया तो कलश का जल आप कहीं पर भी फूलों में डाल सकते हैं या फिर तुलसी की क्यारी में डाल सकते हैं या फिर फूलों का जो भी गमला है वहाँ पर आप डाल सकते हैं। उसके बाद जो आपने चावल रखा हुआ है कलश बनाने में, वो चावल आपको पक्षियों को डाल देना है या फिर आपने ज़्यादा मात्रा में चावल और या फिर जो चढ़ाया है तो वो आप ब्राह्मण को भी दान में दे सकते हैं। उसके साथ साथ जो फूल और आम की टेरी है वो आपको क्या करना है, वो आपको जल में विसर्जित कर देना है। जैसे आम, फूल की, आम की टेरी चढ़ाई आपने, फूल चढ़ाई, दूर्वा चढ़ाया है, वो सब चीज़ें आपको क्या करना है, जल में विसर्जित कर देना। उसके साथ साथ जो आपने भोग लगाया है वो सारा भोग आपको सारे लोगों को आप घर में भी बांट सकते हैं या फिर आप थोड़ा सा दक्षिणा निकाल दीजिए और दक्षिणा निकालने के साथ साथ सारे भोग जो आपने चढ़ाया है और थोड़ा आपने जो आप खाने की सारी चीज़ें निकाल सकते हो, जैसे चावल, गेहूँ, आटा, ऐसे ब्राह्मणों को दान करने के लिए जो निकालते हैं ना, वो बायना टाइप का निकाल करके आप ब्राह्मण को मन दान दे सकते हैं। या आपका कोई ब्राह्मण फिक्स है उसे भी दान में दे सकते हैं या फिर आप मंदिर में भी किसी पुजारी को आप ये सारी चीज़ें दे सकते हैं। उसके साथ साथ और चीज़ें जैसे आपने फूलों की माला चढ़ाई है वो भी आपको क्या करना है, जल में विसर्जित कर देनी है। साथ ही साथ जो आपने और भगवान की फ़ोटो, तस्वीर, वो सारी चीज़ें आप अपनी पूजा की जगह पर ही रख देंगे, उन्हें ऐसा कुछ भी नहीं करना है। उसके साथ साथ जो आपने हवन किया है तो हवन को आपको क्या करना है, आप सुबह जब आपका हवन ठंडा हो जाएगा तो वो सारी चीज़ें भी आपको क्या करना है, जल में विसर्जित कर देनी है। वो सारी चीज़ें आपको इकट्ठा कर लेना है, फूल, दूबा, आम की टेरी और उसके साथ साथ अक्षत या फिर आपने जो भी भगवान को चढ़ाई वाली चीज़ें हैं जो ऐसी हैं जो आपको दल में जल में विसर्जित करना है, तो आपके आसपास कोई भी तालाब है या नदी है या झील है, जहाँ पे भी आप पानी आपका ऐसा है जहाँ गंदा पानी नहीं है, जहाँ कोई गंदी चीज़ें नहीं करता है, तो वहाँ पर आप उसे विसर्जित कर सकते हैं। तो और उसके साथ साथ और जो सब पूजा की सामग्री है ना, जैसे आपने और चीज़ें जो रखते हैं, जैसे क्या होता है कि आपने सुपारी रखी है तो वो पान अगर चढ़ा है, पान भी आपको जल में विसर्जित कर देनी है। लेकिन जैसे आपने सुपारी रखी है तो वो सुपारी आप फिर से प्रयोग में ला सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको फिर से उसे उसे आपको विसर्जित करना है, फिर से आपको नई लानी है, ऐसा नहीं है। जैसे कई हम लोग क्या होता है कि हमारे पास अगर गौर गोबर का नहीं होता है तो हम उसे क्या करते हैं, सुपारी से ही गौर बनाते हैं। तो आप उसे क्या कर सकते हैं, फिर से आप प्रयोग में ला सकते हैं। उसे ज़रूरी नहीं है कि आप बार बार आपको नया प्रयोग में लाना है या फिर आपको उसे जल में विसर्जित करनी है। और जो आपने पटा है वो पटा या चौकी आपको सुबह के वक्त आपको दूसरे दिन उठाना है। जैसे आज आप व्रत रख रहे, कोई भी व्रत या पूजा करते हो तो उसके दूसरे दिन आपको उसको उठा देना है और वहाँ पर फिर से हाँ, वहाँ पर आपको बिल्कुल भी पोछा नहीं मारना, पहले आपको सारी चीज़ें हाथ से उठा देनी है, फिर फिर आपको आपको वहाँ पे साफ़ करना है। सारी चीज़ें पहले आपको हाथ से उठा देनी है, वहाँ पे जूठा कुछ भी नहीं रखना है। सारी चीज़ें पहले सब उठा दीजिए, फिर उसके बाद आप कुछ भी करिए। उसके बाद ही आपको भो खाना या फिर आपको पारण करना है, जिसे पारण कहते हैं। जो भी आप इसमें क्या होता है, हम निराहार रहते हैं इस व्रत में, बिल्कुल भी हम खाने की वो खाना जो अनाज नहीं खाते हैं। निराहार जैसे मतलब तिल के लड्डू है, काची कहलाती है जो कि सिंघाड़े की आटे की बनती है, और शकरकंद कहलाता है, ये सारी चीज़ें ही खाते हैं। तो आपको दूसरे दिन चौकी उठानी है व्रत के दूसरे दिन। जैसे आप दस को व्रत रख रहे हैं तो आपको ग्यारह को सुबह सबसे पहले चौकी उठा देनी, पहले एक बार उनका पूजन करना है सबका, सबको पूजन करने के बाद आपको चौकी उठानी है, ऐसे नहीं उठानी है। और जो दिया है वो फिर से आपको प्रयोग में लानी है, दिया भी आपको विसर्जित करने की आवश्यकता नहीं है। तो इस तरह से मैंने आप सबको बता दिया है कि कौन-कौन सी चीज़ें आपको उठानी है, कौन सी चीज़ें आपको घर में प्रयोग में लानी है, कौन सी चीज़ें आपको विसर्जित कर देनी, फिर से प्रयोग में नहीं लानी है, कौन सी चीज़ें आपको दान में देनी है, दान किसे देना है, ये सारी चीज़ें भी आपको बता दी हूँ। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो जानकारी भरा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर करिए। फर्स्ट टाइम चैनल पे हैं कर दीजिएगा सब्सक्राइब। इसी तरह मैं पूजा पाठ से जुड़ी आपको सारी चीज़ें लाती रहूँगी, सारी जानकारी देती रहूँगी। और आप ये सारी जानकारी अपने सारे दोस्तों और परिवार वालों के साथ शेयर करिए। और कुछ भी पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन पर जाकर कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा कि आपके मन में क्या चल रहा है। तो धन्यवाद।